हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का आपकी यूट्यूब चैनल SP क्लासेट में मैं हूँ विजा कुमार और आज की जो हमारी क्लास है वो क्लास स्ट्रेंथ के प्रकास से रिलेटेड है और हमें सिद्ध करना है सिद्ध कीजिए कि आउतल दरपड की फोकस दूरी उसकी व वक्त दरपड के लिए वो वक्त दरपड की आधी होती है चलिए हम देखते हैं पहले हम एक आउतल दरपड बनाएंगे आउतल दरपड की से करते हैं जिसका परावर्ट तक प्रिष्ट अंदल की और दबा होता है और उबरे हुए भाग पर कलाई या लाल आकसाइट का ले दिख दिख से मनटे तो प्राप्त दरपड क्या और आउतल दरपड क्या शलाएगा जावावाख़ब मुप हमारे क्या होग पर्लेगा और तक्र-प्रिष्ट यह हमारा होता है मोक्य अक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष हमें पता है कि मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकास की किरण परावर्तन के पर्शार होकस से होकर जाएगी यहां पर हो जाएगा हमारा आफ फोकस मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकास की किरण परावर्तन के पर्शार होकस से होकर जाएगी और दूसरी बार यह हमारे जहां पर प्रकास की किरण पढ़ेगी उसको हम कहांगे आपतन बिन्दू जिस पॉइंट पर वो प्रकास की करण पढ़ेगा इस अब यहां पर यहां पर ऐसे एक हम अभीला मदालेंगे आप तर्विल्ट पर उसकों डाय से दिखाते हैं अब यह यह और इस पॉइंट को पाहिए चीज़ा होता है वक्रता केडर होता है क्या होता है वक्रता के लिए मतलब अगर यहां से करते हैं घृता है और थिसको क्यूं करते हैं यहां से अभक चलिए है जो फोकस डूरी ईच्छट है चली सब्सक्रावाइब हरा से परया होती है कि हम प्रधुत की हिर साधि के सब्सक्राइब इस गृण है और पर अंतों सब्सक्राइब सेसे और कह सकते हैं अबUNDएницया से कुण A, B, C बराबर कुण C, B, F यह कुण I है और यह कुण R है यह हमारा हो गया परावर्तन के प्रथम नियम से परावर्तन के दुती नियम से परावर्तन परावर्तन के नियम से लिख सकते हैं परावर्तन के नियम से, परावर्तन के नियम से हम क्या का सकते हैं, परावर्तन के नियम से का सकते हैं, कि कुण आई और कुण आर आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं, अब देखिए, दूसरा देखिए, इसको हम समीकरण एक माल लेते हैं, यह हमारा समीकरण एक है, कौन, कौन, A, B, C, बराबर होगा, किस कोन के, B, C, F के, इसके, B, C, F के, ऐसा क्यों, क्योंकि ये देखिए, ये दुनों समानता रिखाएं हैं, ये दुनों क्या हैं, समानता रिखाएं हैं, और समानता रिखाओं के, एकानता कौन, आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं, मतलब यह कह सकते हैं कि कौन A, B, C, A, B, C, किसके बरावर होगा, B, C, F, तो यह भी कौन I है, तो यह भी हमारा I हो जाएगा, B, C, F, आपस में क्या हो जाएगे, बरावर हो जाएगे, तो इसको हम कह सकते हैं, समीकरण 2, अब दिखिए, कौन I बरावर कौन R है, और कौन I बरा पुझा सकते हैं एक जाब बहुत है एक उतर कौंठ ट कौन करें समीर्ण एक तथा दो से समी करन कर तथा समी करन है कि कर दोषे समीधर क difu से कि ढगातhst प्रोचा जाएगा कि इधर भी ऑए याई है किसका मतलब यह दुन आपस में बराबर होंगे मतलब क्या हो जाएगा कोड़ B C F बराबर कोड़ आर कोड़ B C F बराबर कोड़ आर यह पॉइंट हमें मिल ला है यहां से अब आते हैं इस त्रिभूज में कौन से त्रिभूज त्रिभूज B C F में त्रिभूज B C F में यहां से आप देखिए कि कोड़ जो B C F है कोड़ B C F मतलब यह कोड़ और C B F, यह दोनों कोड़ आपस में क्या नहीं? बराबर नहीं, तो यह त्रिपुज में देखा जाए, तो कोड़ B C F बराबर कोड़? सी बी आफ और यह ज़र जो किसी भी ट्र investment in डो कॉना अपस बराबर होते हैं तो उन्हें करते हैं संदीबाउर्ट मतल यहां से आप रेख लिँजे यह कोई किसी ट्रीबुंज में दो कॉन आपस में बराबर होते हैं यहां करते हैं और आयसे तो हम पर अफस बराबर हो दोह दुखुकां प्रसमें और होस्कार। यहां समी आपता है, की सी , जिस समदीवार लिए जिसकी कौण crime हो जाए आपसा मेंख़ुकां। cf और fb cf बराबर fb यहां से हमें यह बाते मिलेंगी कि जो cf होगा वो fb के क्या होगा बराबर होगा क्यों? क्योंकि cfb जो हमारा त्रिबूज है वो कैसा त्रिबूज है सम्ध्वि बहुत त्रिबूज है अब आते हैं आगे आगे हम बात करेंगे कि यदि यह जो दरपण है यहां से हम लेते हैं M1 इसका और यहां पर लेते हैं M2 यह जो M1 और M2 है यहां से सीदे जो ब्यास की चाह जाएगा जो इसका द्वारत होगा M1 और M2 की जो लंबाई होगी वो क्या कहलाएगी द्वारत कहलाती है अगर हमारा दर्पन छोटा हो द्वारग उसका क्या हो? बहुत छोटा हो तो हम नहीं सकते हैं यह भी दर्पन का द्वारग दर्पन का द्वारग छोटा हो छोटा हो तो क्या होगा? अगर दर्पन का द्वारग छोटा होगा तो यह पॉइंट जो B है वह पी के बहुत क्या होगा? नजदीक होगा. मतलब यहां से दिखिए कि यह जो अगर दर पन चोटा होगा तो ये जो point B होगा ये कहीं निखुए इसके आज-पास होगा बहुत पास होगा तो यहां पर जो B point होगा वो P के क्या होगा? बहुत ही नजदीक होगा, तो कह सकते हैं, वो तो बिंद B, बिंद P के निकट होगा, बिंद B क्या होगा, बिंद P के क्या होगा, बिल्कुल नजदीक होगा, निकट होगा, और ऐसा होने पर जो FB होगा, वो FB के क्या होगा, बराबर होगा, तो क्या होगा FB बराबर FB यहां से हमें एक बिन मिलेगा कि जो FB है वो FB के क्या होगा दिल्कुल बराबर होगा अब यह भी कह सकते हैं कि जो FB है FB वो CF के बराबर है जो FB है FB FB जो है वो किसके बराबर है CF के बराबर है और यहां पर देखिए आप क्या आ रहा है कि जो FB है वो FB के बराबर है तो इसका मतलब क्या यह समीकरण 1,2 था यहां से आप इसको माल लिजिए समीकरण 3 और यहां से माल लिजिए समीकरण 4 तो समीकरण 3 और समीकरण 4 से क्या कह सकते हैं समीकरम 3 तथा समीकरम 4 से क्या कह सकते हैं कह सकते हैं कि जो cf होगा वह fp के बराबर होगा क्या कह सकते हैं cf बराबर fp यह पाइंट देखिए आपको यार होना चाहिए यार क्या होना चाहिए अगर आप प्रूब करेंगे तो ऐसी चीज़े यहां पर आएंगी तो cf जो है वह fp के बराबर है वदल यहां से देखिए फिगर में cf बराबर हो गया fp के अच्छा अगर हम बात करें अगर हम बात करें कि cf कितना होगा सॉरी cp कितना होगा cp c और p मतलब वाकरता तरजिया r कितनी होगी तो यहां से आप रेक कर सकते हैं कि cf cf प्लस fp cp किसके बार रहेगा cf fp तो cf प्लस fp हम लिख सकते हैं और यहां पर देखिए जो cf है वह fp के बराबर है तो cf की जगह पर हम fp लिख सकते हैं तो यहां से cp बराबर कह सकते हैं कि fp cp प्लस का fp मतलब या cp बराबर 2fp या पी अब दिखें यहां पर value रग दीजिए cp क्या है cp क्या है इसको हमने r से denote किया था capital r से और r क्या होती है r क्या है वह दरपन की वख्रता त्रिज्या है तो यहां से हम लिखा सकते हैं r बराबर 2 और fp क्या है focus दूरी small f तो यहां से हमको मिला r बराबर 2f या f बराबर r by 2 focus दूरी बराबर वक्रता त्रिज्या बटे 2 हम इस तरह से और उतल दरपड के लिए हम यह दिखा सकते हैं कि जो focus दूरी होती है वह वक्रता त्रिज्या की क्या होती है आधी होती है इसी तरह से हम उत्तलणड्धका क्यों प्रड़ की ज़ूर्य होती वह भी वह प्रता कि क्या होता है आधि होती है वीडियो दिखने के लिए ठैक्यू और भी अगर इस्स डैटि टी वीडियो आपको चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं आप इसको नोट कर लिजी